नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
बांग्लादेशी घुसपैठ मामला, हाईकोर्ट ने राज्य और केंद्र सरकार के रुख पर जताई नाराजगी। रांची हाईकोर्ट में बांग्लादेश घुसपैठ मामले में गुरुवार को प्रार्थी सैयद दानियाल दानिश की याचिका पर सुनवाई हुई। गुरुवार की सुनवाई में भी राज्य और केंद्र सरकार की ओर से कोई भी एफिडेविट फाइल नहीं किया गया। कोर्ट ने केंद्र और राज्य दोनों पर नाराजगी जताते हुए कहा कि इतने गंभीर मामले में भी केंद्र और राज्य गंभीर नहीं दिख रहे हैं। अगली सुनवाई से पहले गृह मंत्रालय के गृह सचिव को एफिडेविट दायर करने का आखिरी आदेश कोर्ट की ओर से दिया गया है। कोर्ट के निदेशक UID, director intelligence bureau, chief election commissioner, DG BSF को पार्टी बनाया गया है। इन सभी को भी घुसपैठ मामले में एफिडेविट फाइल करने का निर्देश दिया है। राज्य सरकार को एसपीटी एक्ट, वोटर आईडी के उल्लंघन को रोकने का निर्देश दिया गया है। हाईकोर्ट ने कहा कि बांग्लादेश के हालात से घुसपैठ का मामला ज़्यादा गंभीर हुआ है। मामले की अगली सुनवाई 22 अगस्त को होगी। आपको बता दें कि प्रार्थी की ओर से अधिवक्ता राजीव कुमार ने पक्ष रखा। कार्यकारी मुख्य न्यायाधीश सुजीत नारायण प्रसाद की अध्यक्षता वाली खंडपीठ ने कहा कि बांग्लादेश में राजनीतिक अस्थिरता का माहौल है, अगर अभी हम नहीं जागे तो बहुत देर हो जाएगी। कोर्ट ने कहा कि यह देश की सुरक्षा से जुड़ा संवेदनशील मुद्दा है। निर्देश के बावजूद न तो केंद्र सरकार की ओर से इस मामले में शपथ पत्र दाखिल किया गया और न ही झारखंड के छह जिलों के उपायुक्तों ने रिपोर्ट कोर्ट में जमा की है। इधर बांग्लादेशी घुसपैठियों की पहचान पर राज्य सरकार ने जब यह कहा कि उनके पास पहचान को लेकर कोई मैकेनिज्म नहीं है, तब कोर्ट ने कहा कि राज्य में सीआईडी है, आईबी है, उनकी सहायता से इसकी पहचान हो सकती है। शहर में जगह जगह बसे बांग्लादेशी घुसपैठियों को चिन्हित करने की मांग। विश्व हिंदू परिषद जमशेदपुर की धर्म प्रचार इकाई ने शहर में जगह जगह रह रहे बांग्लादेशी घुसपैठियों को चिन्हित कर उन पर कार्रवाई करने की मांग की है। इस संबंध में एक ज्ञापन बृहस्पतिवार को धर्म प्रचार इकाई ने राज्यपाल के नाम उपायुक्त को सौंपा। उन्होंने बताया कि जमशेदपुर शहर के कई हिस्सों में जमाई टोला बनाकर बांग्लादेशी को बसाया जा रहा है। कभी व्यापारी के रूप में तो कभी साधु के भेष में और अन्य भेष में घुसपैठिए निरंतर जमशेदपुर शहर आ रहे हैं। आरोप लगाया कि ऐसे विदेशी लोग समाज व राष्ट्र के लिए साइनाइड जैसी तेज जहर से भी ज़्यादा खतरनाक है, क्योंकि इनके पीछे बहुत बड़ी विदेशी शक्ति कार्यरत है। धर्म प्रचार इकाई ने उपायुक्त से ऐसे लोगों की जांच कर इनके पीछे जो भी जिहादी और देश विरोधी लोग शामिल है, उनको तुरंत जेल भेजने की मांग की है।
मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना की धीमी प्रगति से सीएम हेमंत सोरेन नाराज। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना की प्रगति रिपोर्ट पर गहरी नाराजगी प्रकट की है। उन्होंने अपने एक्स हैंडल से 10 डीसी को टैग करते हुए कहा कि इस योजना के आवेदन की संख्या आपके जिले में संतोषजनक नहीं है, जिसे स्वीकार्य नहीं किया जाएगा। उन्होंने डीसी चतरा, गुमला, जामताड़ा, खूंटी, कोडरमा, लोहरदगा, रामगढ़, सरायकेला, सिमडेगा और चाईबासा जिले के डीसी को टैग करते हुए प्रगति रिपोर्ट जारी किया है। रांची में जमीन हड़पने वाले व्यक्तियों पर होगी बड़ी कार्रवाई। डीजीपी अनुराग गुप्ता ने किया एसआईटी का गठन। छह आईपीएस और एक एएसपी टीम में शामिल। रांची जिला में खासकर शहरी क्षेत्र में जमीन माफियाओं के द्वारा जमीन के कागजातों का फर्जीवाड़ा कर और बलपूर्वक गलत तरीके से जमीन हड़पने का काम किया जा रहा है। ऐसे मामले की जांच करने को लेकर डीजीपी अनुराग गुप्ता ने सात सदस्यीय एसआईटी टीम का गठन किया है, जिनमें सीआईडी के आईजी सुदर्शन प्रसाद मंडल को अध्यक्ष बनाया गया है। डीजीपी के द्वारा जारी आदेश में कहा गया है कि एसआईटी के द्वारा रांची जिला में अब तक दर्ज सभी महत्वपूर्ण आपराधिक मुकदमे की गहन समीक्षा की जाएगी। इनमें ऐसा कांड भी शामिल रहेंगे जिनमें फाइनल रिपोर्ट समर्पित किया गया है और वैसे कांड को भी शामिल किया जाएगा जिनमें अनुसंधान लंबित है। मैनहर्ट कंपनी ने विधायक सरयू राय पर ठोका 100 करोड़ की मानहानि का मुकदमा। मैनहर्ट कंपनी ने पूर्व मंत्री और जमशेदपुर के विधायक सरयू राय के खिलाफ रांची सिविल कोर्ट में मानहानि का आरोप लगाते हुए याचिका दायर की है। मैनहर्ट कंपनी ने अपनी याचिका में कहा है कि सरयू राय की वजह से कंपनी विवादित हो रही है, जिसके कारण कंपनी को काफ़ी आर्थिक क्षति उठानी पड़ रही है। सरयू राय बिना किसी ठोस आधार के Messrs Manhart Singapore private limited company को विवादित बनाते हुए बार बार मुद्दा उठाते रहते हैं। इससे कंपनी की छवि खराब हो रही है। कंपनी ने सरयू राय के खिलाफ 100 करोड़ का मानहानि का दावा करते हुए सिविल कोर्ट रांची में मुकदमा दर्ज कराया है। नक्सली ऑपरेशन में सारंडा जंगल से पाँच किलो का आईडी मिला, कैंप ध्वस्त। सारंडा जंगल में भाकपा माओवादी नक्सलियों के खिलाफ 7 अगस्त से संचालित ऑपरेशन के दौरान पुलिस को बड़ी सफलता मिली है। इस दौरान पुलिस ने पाँच किलो का आईईडी बरामद कर जंगल में ही नष्ट कर दिया। पुलिस अधीक्षक आशुतोष शेखर ने बताया कि सर्च अभियान के दौरान गुरुवार को छोटा नागरा थाना के अंतर्गत वन ग्राम बलीबा के आसपास जंगल और पहाड़ी क्षेत्रों में सुरक्षा बलों को लक्षित करने के उद्देश्य से नक्सलियों द्वारा पूर्व में लगाए गए पाँच किलो वजन का आईईडी बरामद कर सुरक्षा के दृष्टिकोण से उसी स्थान पर बम निरोधक दस्ता की सहायता से नष्ट कर दिया गया है। साथ ही एक नक्सलियों का एलओपी लोकेशन प्राप्त हुआ है। इसमें लगभग 25 से 30 नक्सलियों के रुकने की व्यवस्था थी, जिसे सुरक्षा बलों ने ध्वस्त कर दिया है।
दुमका में इंडियन बैंक से दिन दहाड़े 20 लाख रुपए की लूट। झारखंड बिहार के सीमावर्ती दुमका जिले के हसनडीहा थाना क्षेत्र में इंडियन बैंक की शाखा में हथियारबंद अपराधियों ने गुरुवार को दिन दहाड़े लूट की वारदात को अंजाम दिया। दोपहर करीब 12 बजे पांच अपराधी बाइक पर सवार होकर बैंक पहुंचे। इनमें से तीन नकाबपोश थे। बैंक में घुसते ही अपराधियों ने हथियार लहराते हुए कर्मियों को धमकाया और कैश काउंटर में रखे करीब 20 लाख रुपए लूटकर देवघर की ओर भाग निकले। बैंक से बाहर निकलने के बाद अपराधियों ने मुख्य गेट पर ताला भी मार दिया था। घटना के बाद बैंक कर्मियों ने तत्काल पुलिस को सूचना दी। घटना की सूचना मिलने के बाद जरमुंडी एसडीपीओ संतोष कुमार दल बल के साथ मौके पर पहुंचे। उन्होंने बैंक अधिकारियों एवं कर्मियों से घटना के संबंध में पूछताछ की और कहा कि पुलिस मामले की जांच कर रही है, जल्द ही सभी लुटेरे गिरफ्तार कर लिए जाएंगे। राज्य में राशन कार्ड का कोटा हुआ पूरा, नाम जुड़वाने के लिए अभी भी पहुंच रहे हैं लोग। सरकारी योजनाओं का लाभ लेने के लिए राशन कार्ड अनिवार्य दस्तावेजों में से एक है। झारखंड में सरकार ने कई योजनाएं चलाई है, जिसका लाभ लेने के लिए लाभुक नया राशन कार्ड बनवाने और राशन कार्ड में परिवार के सदस्यों का नाम जुड़वाने के लिए सरकारी कार्यालय के चक्कर काट रहे हैं। जानकारी के अनुसार राज्य के लगभग सभी जिलों में राशन कार्ड का कोटा भर चुका है। सभी जिलों में अलग अलग कोटा दिए गए हैं, जिसके अनुसार कार्ड बनाए जा चुके हैं। कई लाभ लाभुकों का कहना है कि उन्होंने तीन साल पहले राशन कार्ड के लिए अप्लाई किया था, लेकिन अब तक कार्ड नहीं बन सका है। रांची जिला आपूर्ति कार्यालय से पता चला कि रांची में राशन कार्ड धारकों की तय संख्या पूरी हो गई है। वहीं अभी हजारों कार्ड बनाने के लिए आवेदन पेंडिंग है। जब किसी कार्ड को निरस्त किया जाता है, तब पहले किए गए आवेदन के आधार पर नए राशन कार्ड बनाए जाते हैं। वर्तमान में झारखंड में दो करोड़ चौंसठ लाख चौदह हज़ार इकसठ एन एफ एस ए यानी राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम सदस्य हैं, जिसमें दो करोड़ उनतीस लाख तिहत्तर हज़ार एक सौ पचास पी एच एच यानी प्राथमिकता वाले परिवार कार्ड धारक सदस्य हैं। वहीं चौंतीस लाख चालीस हज़ार नौ सौ ग्यारह ए ए वाई आई यानी अंत्योदय अन्न योजना सदस्य हैं। आपको बता दें कि झारखंड में मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना, आयुष्मान भारत योजना की तर्ज पर झारखंड सरकार ने अबुआ स्वास्थ्य बीमा योजना और अबुआ आवास योजना मुख्य योजनाओं में से एक है, जिसका लाभ लेने के लिए लाभुक राशन कार्ड बनवाने के लिए एसडीओ कार्यालय के चक्कर लगा रहे हैं। भारतीय हॉकी टीम ने जीता ब्रॉन्ज मेडल, दोहराया बावन साल पुराना इतिहास। भारत ने पेरिस ओलंपिक 2024 में कमाल करते हुए ब्रॉन्ज मेडल जीता है। गुरुवार को ब्रॉन्ज मेडल के लिए खेले गए मुकाबले में भारत ने स्पेन को दो एक से हराकर मेडल जीता। टोक्यो ओलंपिक के बाद भारत ने पेरिस में ब्रॉन्ज जीतकर लगातार दूसरी बार ओलंपिक में मेडल अपने नाम किया है। भारत ने इससे पहले बावन साल पहले ओलंपिक में लगातार दो मेडल जीते थे। इससे पहले 1960 से 1972 तक भारत ने हॉकी में लगातार चार मेडल जीते थे। फिर 1976 ईस्वी में ओलंपिक में देश को कोई मेडल नहीं मिला।
इसके बाद 1980 में गोल्ड जीतकर परचम लहराया था। हॉकी में ओवरऑल यह भारत का ओलंपिक में तेरहवां मेडल है। इनमें आठ मेडल गोल्ड ही हैं।